Afternoon students, this is Rajesh sir here and welcome to my YouTube channel that is the Rankers Academy. आज का लेक्चर में हम लोग class twelfth solutions chapter two जो है उसका पार्ट थर्ड को डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर का कंटेंट्स क्या-क्या होगा, क्या-क्या पढ़ेंगे आज के लेक्चर में। तो solubility of gas in a liquid, अभी तक हमने पढ़ा था solubility of solid in liquid और लिक्विड इन लिक्विड, है ना। सॉलिड को जब लिक्विड में मिलाते थे जैसे चीनी पानी, और लिक्विड लिक्विड जब मिलाते थे। अब अपन पढ़ेंगे solubility of gas in a liquid. कोई भी लिक्विड में जब गैस मिल जाए, सबसे अच्छा एग्जांपल है मछली लोग जो फिशेज होती है वो पानी में सांस कैसे ले पाती है, क्योंकि ऑक्सीजन डिजोल्व हुआ रहता है पानी में, है ना, वाटर में। तो mixing of oxygen in water is an example of solubility of gas in liquid. Next, the most important part of this lecture, it is the Henry's law. Henry law पढ़ेंगे। Henry Law क्या बताता है? Henry Law effect of pressure बताता है कि अगर हम लोग कोई भी गैस अगर लिक्विड में घुला हुआ है, कोई भी गैस अगर लिक्विड में घुला हुआ है तो उस पर प्रेशर लगाने से क्या इफेक्ट आता है, है ना, गैस की घुलनशीलता में, सॉल्युबिलिटी में। हेनरी, Henry Law का ग्राफ भी पढ़ेंगे, Henry Law का फॉर्मूला देखेंगे, एप्लीकेशन ऑफ Henry Law देखेंगे एंड सम इंटेक्स्ट क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करेंगे Henry Law के, ठीक है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं solubility of gas in a liquid. ये गैस को हम लोग मिला रहे हैं इन अ लिक्विड, मतलब लिक्विड यहाँ ज़्यादा मात्रा में होगा दैट इज सॉल्वेंट होगा, और गैस हमारा कम मात्रा में होगा दैट इज सॉल्यूट होगा, ठीक है। Solubility of gas in liquid depends upon two things. पिछला बार हमने पढ़ा था पिछले लेक्चर में solubility of solid in liquid, liquid in solid दो चीज़ पे डिपेंड कर रहा था, एक नेचर ऑफ सॉल्यूट और सॉल्वेंट पे और दूसरा टेम्परेचर पे। प्रेशर पे डिपेंड नहीं कर रहा था क्योंकि प्रेशर जो है, अ, सॉलिड पे काम नहीं करता क्योंकि सॉलिड इनकम्प्रेसिबल होता है। लेकिन यहाँ आप दो करेगा, यहाँ पर तुम्हारा एक टेम्परेचर और एक प्रेशर, नेचर से कोई मतलब हमको नहीं है, ठीक है। तो हमको देखना है the solubility of gas in liquid. किसी भी लिक्विड में जब गैस को हम लोग मिलाते हैं, घुलाते हैं, डिसॉल्व करते हैं, डाइसोल्यूट करते हैं, तो उसकी घुलनशीलता दो बातों पर डिपेंड करती है। पहला, हमने कितना प्रेशर लगाया है, ठीक है, तो इफेक्ट ऑफ प्रेशर को हम लोग हेनरीज लॉ कहते हैं। और दूसरा, हमने कितना टेम्परेचर उस पर लगाया है, टेम्परेचर बढ़ाया है या कम है, मतलब प्रेशर बढ़ाने से या घटाने से गैस का सॉल्युबिलिटी कम होगा कि ज़्यादा होगा, ठीक है। आपने देखा होगा जो हम लोग का कोका कोला आता था, कोका कोला, ये उसका ढक्कन है, तो जैसे ही हम लोग इसका ढक्कन को खोलते हैं तो फिज करके बहुत सारा गैस निकलता है, है ना, वो कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। तो होता क्या है, ये जो ढक्कन है वो बहुत ज़्यादा हाई पर, अच्छा कोका कोला इन कोका कोला में क्या है, in Coca Cola there is a carbon dioxide, किस में डिजॉल्व है, वाटर पे।
अरे लिक्विड है ना, तो ये भी तो एग्जाम्पल हो गया गैस इन अ लिक्विड का। क्लियर है? तो जैसे ही प्रेशर कम करते हैं, मतलब जैसे ही ढक्कन को खोलते हैं प्रेशर कम होता है, गैस बाहर निकल जाता है, उसका घुलनशीलता खत्म हो जाता है, वो सॉल्यूबल नहीं रहता है। तो अपन देखेंगे प्रेशर के साथ क्या होता है और टेम्परेचर के साथ क्या रहता है। तुम लोग देखो दोनों चीज़ कोका कोला से ही पढ़ सकता है। कैसे सर? क्या कारण है कि जो कोक होता है या जो पेप्सी होता है या जो स्प्राइट होता है उसको हम लोग फ्रिज में रखते हैं ठंडा करके, टेम्परेचर क्यों कम रखते हैं? तो इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर पढ़ेंगे। प्रेशर, प्रेशर मतलब क्यों हाई प्रेशर पे दबा करके रखा जाता है जब सील किया जाता है किसको, कोका कोला को, ठीक है। तो वो इफेक्ट ऑफ प्रेशर हो गया। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं हेनरीज लॉ। Henry Law क्या है? Henry law gives a relationship between pressure of the gas and solubility of the gas in a solvent. Henry law रिश्ता बतलाता है। क्या रिश्ता बतलाता है? दो पवित्र रिश्ता बतला रहा दो के बीच में। किसके किसके बीच में? पहला प्रेशर और दूसरा solubility of gas. Sir pressure and solubility of gas मतलब अगर हम किसी भी गैस, मतलब जो भी चीज़ मिला हुआ है, अगर गैस लिक्विड में मिला हुआ तो अगर हम प्रेशर बढ़ा दें, क्या बढ़ा दें? प्रेशर, तो गैस की घुलनशीलता, गैस की सॉल्युबिलिटी में क्या असर पड़ेगा? वो बढ़ेगा, गैस की घुलनशीलता कम हो जाएगी या बढ़ जाएगी, वो अपन, वो जो लॉ है वो लॉ को Henry Law बोलते हैं। तो Henry law is a law which gives somewhere idea about the relationship between the pressure of the gas and the solubility of the gas. Pressure of gas, gas का दबाव और घुलनशीलता के बीच में क्या रिश्ता है, मतलब अगर प्रेशर बढ़ाएँगे तो सॉल्युबिलिटी गैस का कम होगा या अधिक होगा, ये कौन सा लॉ के द्वारा पता चलता है? हेनरीज लॉ के द्वारा पता चलता है। तो इसमें आपको पहला पॉइंट याद रखना है कि Henry Law ये वन मार्कर में आ चुका है इन जैक बोर्ड 2014, तो आप याद रखिएगा। क्वेश्चन ऐसे आया था, which law gives a relationship between pressure of the gas and solubility of gas in a solvent, तो आंसर हो जाएगा हेनरीज लॉ। इसका स्टेटमेंट क्या है? स्टेटमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो Henry Law का कुछ भी चीज़ पढ़ो, सारा चीज़ इंपॉर्टेंट है for both the board, that is CBSE and the JAC, ठीक है। कुछ भी पढ़ो, एक एक वर्ड पढ़ो, सारा सारा चीज़ क्या है आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किसके लिए? It is for both the boards, है ना। तो स्टेटमेंट पढ़ते हैं हेनरीज लॉ का। तो Henry Law का जो चेंज करेंगे वो प्रेशर चेंज करेंगे, प्रेशर चेंज करेंगे तो कांस्टेंट क्या रखेंगे? टेम्परेचर। ओम्स लॉ का स्टेटमेंट याद है थोड़ा थोड़ा? ओम्स लॉ में अपन क्या बोलते थे? At constant temperature, at constant temperature, at constant temperature the voltage is directly proportional to current. इसको क्या बोलेंगे? एट कांस्टेंट टेम्परेचर। वो भी और आई के बीच में रिलेशन बताता था, ये पी और सॉल्युबिलिटी काई मोल फ्रैक्शन के बीच में है ना, काई लिखेंगे, ठीक है। तो ये किसके किसके बीच में रिलेशन बताएगा? प्रेशर को अपन पी बोलेंगे और सॉल्युबिलिटी को अपन काई से डिनोट करेंगे, मतलब गैस का मोल फ्रैक्शन लेंगे काई, ठीक है।
एट कांस्टेंट टेम्परेचर आते स्टेटमेंट पे, the partial pressure of the gas in vapour phase is directly proportional to the mole fraction. Sir कैसे याद रखें, प्रेशर है एक मोल फ्रैक्शन है। एट कांस्टेंट टेम्परेचर, कहीं लिख लो, at constant temperature the pressure of the gas is directly proportional to the, ये क्या है, mole fraction of the gas, mole fraction of the gas. काई क्या है, mole fraction of the gas. P क्या है, प्रेशर कितना अपन लगा रहे हैं। मोल फ्रैक्शन को क्या बोलते हैं, काई बोलते हैं। तो क्लियर हो गया, याद हो गया स्टेटमेंट। पहली बात तो आपको ये याद रखना चाहिए that Henry's law किस किस के बीच में रिलेशन बतलाता है। सर Henry's Law दो के बीच में रिश्ता बत-, बताता है। कौन कौन सा सर? पहला प्रेशर, दूसरा मोल फ्रैक्शन, मतलब काई, किसका मोल फ्रैक्शन, गैस का सोल्युबिलिटी का। क्लियर हुआ? तो इसका स्टेटमेंट क्या है, at constant temperature the pressure of the gas, the partial pressure of the gas in vapour phase. Vapour phase का मतलब गैस रूप में, मतलब जो गैस होना चाहिए वो वेपर के रूप में, ऐसा नहीं ऑक्सीजन को लिक्विड में भी कर सकते हैं, हाइड्रोजन को भी लिक्विड कर सकते हैं ना, तो अपन को गैस नहीं वेपर फेज में रखना है। तो at constant temperature the partial pressure of the gas is directly proportional to the mole fraction of the gas. ठीक है, स्टेटमेंट क्लियर हो गया। अब आते हैं फॉर्मूला पे। किस पे? फॉर्मूला पे। हमने देखा at constant temperature partial pressure of the gas is directly proportional to mole fraction, है ना। तो जाहिर से बात है, यहाँ पी है तो पी ऑफ गैस लिख देते हैं, पार्शियल प्रेशर, ठीक है, ये काई है मोल फ्रैक्शन। जब भी किसी प्रोपोर्शनल को हम लोग हटाते हैं तो वहाँ पर कांस्टेंट डालते हैं। क्या डालते हैं? कांस्टेंट। तो P of gas that is pressure of gas, इस प्रोपोर्शनल को हटाते हैं तो एक कांस्टेंट आता है जिसको बोलते हैं के एच इंटू काई। यहाँ पर के एच को क्या बोलते हैं? Henry's constant. ओम्स लॉ में तो ओम्स का कांस्टेंट, फोर्स में तो फोर्स का कांस्टेंट, ग्रेविटेशन में तो ग्रेविटेशन का कांस्टेंट। तो चूँकि Henry's Law में है इसलिए ये कांस्टेंट का नाम क्या रख देंगे? Henry's constant. Coulomb's law में जो आता है उसको कूलम्स कांस्टेंट बोलते हैं, बस सेम चीज़ है ना। तो यहाँ से हमारा नया फॉर्मूला क्या आ गया बच्चों? Pressure of the gas is equal to K H into chi. सबका मीनिंग क्या है? पी ऑफ गैस क्या? Partial pressure of the gas या प्रेशर। सर पार्शियल का मतलब क्या होता है, ध्यान रखो, पार्शियल प्रेशर को ही प्रेशर, देखो एक होता है टोटल प्रेशर, एक होता है partial pressure. Total pressure partial pressure में क्या अंतर है? मान लो ना कि कोई दो चीज़ है ए और बी, तो ए और बी दोनों का प्रेशर अगर अपन ऐड कर देंगे तो टोटल प्रेशर आएगा, लेकिन सिर्फ अगर ए का लेंगे या सिर्फ अगर बी का प्रेशर लेंगे तो उसी को पार्शियल प्रेशर कहते हैं, ठीक है। तो पी ऑफ द गैस क्या है? Partial pressure of the gas. K H क्या है? Henry's Law कांस्टेंट है या सिर्फ हेनरी कांस्टेंट लिखो। और एक्स काई क्या है? काई, काई है, काई तो मोलैलिटी होता है, तो किसका मोलैलिटी है, गैस का कि लिक्विड का? सर गैस का, जो डिजोल्व हुआ, जो घुला हुआ है, तो क-, इसको एम को काट करके काई लिख लेना। Chi of gas is the molarity, नहीं यहाँ मोलालिटी कर लो, मोलालिटी। यार पीडीएफ सही से बनाया करो यार।
चलो प्रेशर ऑफ द गैस मैं लिख दे रहा हूँ, है ना। Pressure of the gas is equal to क्या होगा, K H into chi. P of the gas क्या है, partial pressure of the gas. K H क्या है, हेनरीज कांस्टेंट, और काई क्या है, molality, molality of gas dissolved, ठीक है, molality of the gas dissolved. Clear हुआ? ये तो गया Henry's Law. अब आता है बात सर ग्राफ क्या होगा। अरे ओम्स लॉ याद करो, ओम्स लॉ का ग्राफ याद करो बस और मौज करो, है ना। ओम्स लॉ में क्या पढ़ा था तुम लोग? ओम्स लॉ में पढ़ा था voltage is directly proportional to current, ठीक है। Henry's Law में क्या पढ़ रहे हैं, partial pressure of the gas is directly proportional to mole fraction. Ohm's law में कांस्टेंट हटाते थे तो आर आता था, रेजिस्टेंस भी is equal to. इसमें अपन हटाते हैं तो क्या आता है, के एच आता है। क्लियर है? जब हम लोग ओम्स लॉ का ग्राफ बनाते थे वोल्टेज और करंट, तो जब भी कोई चीज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ना, तो जो ग्राफ बनता है वो बीच से एकदम स्ट्रेट लाइन बनता है, स्ट्रेट लाइन, ठीक है। तो सर यहाँ भी ग्राफ बना दीजिए, बिल्कुल बना देते हैं। इधर प्रेशर और इधर ले लेते हैं मोल फ्रैक्शन और बीच में स्ट्रेट लाइन, ठीक है। अब ये जो एंगल होता है इसी को स्लोप बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो एंगल है थीटा, ये इस लाइन का ढलान दिखा रहा है। क्या दिखा रहा है? ढलान, स्लोप, है ना, कि ये इतना है ढलान पे है या इतना ढलान पे है या इतना ढलान पे है, तो ढलान कम होते जा रहा है ना, तो स्लोप का मतलब होता है ढलान, ठीक है। तो सबसे पहला बात ये याद रखिएगा कि ग्राफ ऑफ Henry's Law में अगर हम वाई एक्सिस की तरफ partial pressure of the gas मतलब पी रखें और एक्स एक्सिस की तरफ अगर हम mole fraction of the gas रखें तो जो, अ, ग्राफ आता है वो ग्राफ हमेशा कैसा आता है, स्ट्रेट लाइन आता है। सर स्लोप, इसको थीटा हम लोग पढ़े हैं, आ, किसमें पढ़े हैं? हाँ, हमने पढ़ा है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में कि स्लोप का मतलब होता है टेन थीटा। क्या होता है? Tan theta. हाँ सर टेन थीटा तो होता है। तो छोड़ो हटाओ, यहाँ पर ये जो स्लोप है ये स्लोप किसके बराबर होगा, ये सीबीएसई में और जैक में दोनों में पूछा गया। सर कैसे बताएँ, कैसे बताएँ? देखो बाबू एक फॉर्मूला याद रखो तुम लोग, y is equal to M x plus c. ये मैं जब आप लोगों को क्लास में पढ़ा रहा था एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स, तब एक फॉर्मूला लिखा था y is equal to M x plus c, जहाँ पर m क्या होता है, स्लोप होता है, है ना। यहाँ y axis की तरफ क्या है, y axis की तरफ है partial pressure P, x axis की तरफ क्या है, x axis की तरफ है मोल फ्रैक्शन, m को m ही छोड़ दो, x axis की तरफ है मोल फ्रैक्शन तो काई, ठीक है। ओरिजिनल फॉर्मूला क्या होता है? ओरिजिनल फॉर्मूला होता है pressure is equal to K H into chi. हाँ सर के एच इंटू काई तो होता है। तो अगर दोनों को कंपेयर करें तो प्रेशर है प्रेशर है, काई है काई है, मतलब जो एम है स्लोप है वो किसके बराबर हो जाएगा, हेनरीज कांस्टेंट के, हेनरीज कांस्टेंट के। अगर नहीं समझ में आया तो बस छोटा सा बात ये समझो कि जो फॉर्मूला होता है ना P is equal to K H into X, हाँ, तो ये जो होता है, जो कांस्टेंट आता है वही स्लोप होता है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, slope of Henry's law. Henry law का जो स्लोप आएगा उसको अपन क्या बोलते हैं, के एच, यानी हेनरीज कांस्टेंट कहते हैं। अब बात आता है कि सर हेनरीज कांस्टेंट के बारे में सब कुछ बता दीजिए, एसआई यूनिट, एसआई यूनिट, जो जो होता है जैसे जैसे होता है, चलो बताते हैं। फॉर्मूला आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि प्रेशर is equal to होता है के एच इंटू काई। हमको के एच को निकालना है, तो ये काई मल्टीप्लाई में डिवाइड में डाल दो, तो यहाँ से अपन के एच का क्या डेफिनेशन डाल सकते हैं, what is the definition of K H. लिखा हुआ नहीं है, मैं जानबूझ करके आपको नहीं लिखा था, अ, पीडीएफ में, है ना। मैंने जो भी पीडीएफ बनाया उसको बोल रखा था कि तुम लोग, तुमको के एच का डेफिनेशन नहीं लिखना है। क्यों? क्योंकि मैं वीडियो में ही बताऊंगा। देखो K H Henry's constant, Henry's constant का डेफिनेशन क्या बोल देंगे, the ratio of partial pressure of the gas and mole fraction of solubility of gas. अरे कुछ नहीं, डिवाइड में तो रेशियो, पी का मतलब पार्शियल प्रेशर और काई का मतलब mole fraction of the solubility of gas, दोनों का रेशियो को अपन के एच बोलते हैं। हाँ सर, ये तो बड़ा आसान है। दूसरी बात सर, एसआई यूनिट क्या होगा, प्रेशर, प्रेशर, प्रेशर का एस मान लो एटीएम, प्रेशर को एटीएम में लिखते हैं, और मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन का कुछ होता है ऐसा यूनिट, पिछला वीडियो याद करो सर, नहीं होता है। कैसे, मोल मोल कट जाता है, कोई ऐसा यूनिट नहीं होता है। तो ध्यान रखना जो एसआई यूनिट होगा के एच का वो प्रेशर का एसआई यूनिट होगा, और प्रेशर का एसआई यूनिट क्या होता है, पास्कल, है ना। तो बाबू प्रेशर का एसआई यूनिट पास्कल होता है, होता है तो अगर आपसे एग्जाम में आ गया तो क्या सर पास्कल लिख देंगे? नहीं। जब अगर आपके Chemistry के एग्जाम में आ गया कि what is the SI unit of K H, तो आप लिखना पास्कल स्लैश एटीएम में भी हो सकता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर स्लैश बार में भी हो सकता है, तो तीनों तुम लोग ऐसा यूनिट लिख देना, है ना। क्यों? फिजिक्स में तो पास्कल में ही हम लोग करते हैं, Chemistry में अपन एटीएम में भी दे दिया जाता है, ऐसा यूनिट नहीं कॉमन यूनिट बोलते हैं, लेकिन अगर ऐसा यूनिट भी दे दे आपको एग्जाम में, चाहे जैक में चाहे सीबीएसई में, आपको क्या करना है, आपको लिखना है pascal comma ATM comma bar. Clear हुआ बात? अब बात आता है कि के एच का वैल्यू ज़्यादा होगा तो क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा। अभी अपन पढ़े कि P is equal to K H into chi होता है, हमको के एच निकालना है, तो P बटा chi is equal to K H आ गया। क्लियर है सर? हाँ सर, यहाँ तक तो बहुत अच्छे से समझ में आ गया। सर थोड़ा सा के एच के बारे में और बता दो तो मज़ा आ जाएगा। चलो देखो बाबू, P ऊपर है और के एच भी ऊपर है, मतलब डायरेक्टली, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो प्रेशर जिसका ज़्यादा होगा, जिसका भी प्रेशर ज़्यादा होगा उसका के एच का वैल्यू ज़्यादा होगा, मतलब हेनरीज कांस्टेंट का वैल्यू ज़्यादा होगा। के एच ऊपर है न्यूमरेटर में और काई नीचे है, मतलब जिसका काई का वैल्यू ज़्यादा होगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हुआ ना, उसका के एच का वैल्यू कम होगा। अच्छा सर, इसको अच्छे से और बताइए सर। देखो लिख देता हूँ, पी मतलब प्रेशर, है ना। अगर अपन प्रेशर बढ़ाएँगे तो के एच का वैल्यू दोनों ऊपर ऊपर है, के एच का वैल्यू भी बढ़ेगा। सर बहुत अच्छी बात है। अब आते हैं mole mole fraction of solubility of gas, chi. अगर काई का वैल्यू बढ़ाएँगे तो सर ये नीचे है और ये ऊपर है, मतलब उल्टा होगा, तो के एच का वैल्यू कम होगा। तो ध्यान रखना, के एच का वैल्यू कम तो काई का वैल्यू ज़्यादा, के एच का वैल्यू ज़्यादा तो काई का वैल्यू कम। याद रखना ये दोनों इंडिया पाकिस्तान, इंडिया ज़्यादा पाकिस्तान कम, पाकिस्तान कम इंडिया ज़्यादा। देखो कोई भी देश ना बड़ा होता है ना छोटा होता है, किसी भी देश को क्रिटिसाइज नहीं करते। तो चलो इसको नॉर्मल रखते हैं और ये समझते हैं कि काई का वैल्यू अगर किसी का ज़्यादा हुआ तो उसका के एच का वैल्यू कम होगा, और के एच का वैल्यू ज़्यादा हुआ तो काई का वैल्यू कम होगा। सर क्वेश्चन कैसा आता है इसमें, ये देखो ये स्टेटमेंट पूछा जाता है। If the value of K H is more, अगर किसी भी गैस का के एच का वैल्यू, हेनरीज कांस्टेंट का वैल्यू ज़्यादा है तो उसका सोल्युबिलिटी कम होगा। क्यों सर? अरे अभी तो बताया के एच ज़्यादा तो काई का वैल्यू कम, के एच मतलब हेनरीज कांस्टेंट, तो अगर हेनरीज कांस्टेंट का वैल्यू ज़्यादा है, काई का मतलब सोल्युबिलिटी ऑफ गैस, तो सोल्युबिलिटी कम होगा। मतलब मान लो मेरे पास तीन गैस है, एक है नाइट्रोजन, एक है ऑक्सीजन और एक है हाइड्रोजन, है ना। मैं कुछ भी ऐसे ही एग्जांपल ले ले रहा हूँ, कुछ भी डाटा ले ले रहा हूँ, बस समझाने के लिए के एच और सोल्युबिलिटी के बीच में क्या रिलेशनशिप है, ठीक है। अगर मान लो कि नाइट्रोजन का के एच का आ, काई का वैल्यू हटाओ, के एच ही ले लेते हैं, नाइट्रोजन का के एच का वैल्यू है टेन, ठीक है, ऑक्सीजन का है ट्वेंटी और हाइड्रोजन का है थर्टी। तो क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि पानी में सबसे ज़्यादा कौन घुलेगा, पानी में सबसे ज़्यादा कौन घुलेगा। तो हमको पता है कि जिसका के एच का वैल्यू सबसे ज़्यादा उसका सोल्युबिलिटी उतना कम, क्योंकि जस्ट उल्टा होता है। तो के एच का वैल्यू सबसे ज़्यादा इसका है, मतलब के एच का वैल्यू हाइड्रोजन का सबसे ज़्यादा है तो सबसे कम कौन घुलेगा, मतलब काई का वैल्यू सबसे कम किसका आएगा, सोल्युबिलिटी हाइड्रोजन का, ठीक है। अच्छा, जिसका के एच का वैल्यू सबसे कम, सर नाइट्रोजन का के एच का वैल्यू सबसे कम है तो इसका सोल्युबिलिटी सबसे ज़्यादा होगा, तो नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा सोल्युबल होगा, ठीक है। ये देखो, ये तुम्हारा रिलेशनशिप बिटवीन काई के एच मतलब हेनरीज कांस्टेंट, टी मतलब टेम्परेचर, काई मतलब सोल्युबिलिटी ऑफ गैस, है ना। तो पहले अपन देख लेते हैं कि के एच और काई के बीच में क्या क्या रिश्ता है। अभी जो देखे थे वही चीज़ को चार्ट से देखते हैं, है ना। तो देखो एक नाइट्रोजन पकड़ लिया, उसका के एच का वैल्यू लिख लेता हूँ यहाँ। नाइट्रोजन का के एच का वैल्यू दे रखा है, के एच का वैल्यू 74.48, चलो लिख लिया।
दो सौ तिरानवे केल्विन। उसी टेम्परेचर पे हाइड्रोजन का के एच का वैल्यू दे रखा seventy one point one eight. तो मैं पाँच सेकेंड का पॉज दे रहा हूँ, दोनों का के एच का वैल्यू इतना दे रखा, बताओ कौन ज़्यादा सोल्यूबल होगा किसी भी लिक्विड में, नाइट्रोजन की हाइड्रोजन, कौन ज़्यादा सोल्यूबल होगा, मतलब किसका आ, काई का वैल्यू ज़्यादा होगा। जाहिर सी बात है उल्टा चलता है, उल्टा चलता है मतलब सर उल्टा चलता है मतलब जिसका कम वैल्यू होगा 71.18, इसका के एच का वैल्यू कम है तो इसका सोल्यूबिलिटी ज़्यादा होगा, इसका के एच का वैल्यू ज़्यादा है तो इसका सोल्यूबिलिटी कम होगा। I hope clear हो गया। तो ये तो था प्रेशर, सॉरी ये तो था तुम्हारा के एच और किसके बीच में रिलेशन, काई के बीच में। के एच और टी के बीच में क्या रिलेशन होता है, सिंपल सा रिलेशन है। देखो इसमें क्या था, एक बढ़ता था तो दूसरा घटता था, इसमें दोनों बढ़ता है, ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा और ये घटेगा तो ये भी घटेगा, ये दोनों सेम की तरह काम करता है, ये दोनों अलग अलग काम, ये दोनों ना मिल गया है ना। के एच और काई एक दूसरे का दुश्मन और के एच और टी एक दूसरे का दोस्त, ठीक है। तो यहाँ देखो ना, अगर टेम्परेचर दो सौ अंठानवे, दो सौ तिरानवे केल्विन ले तो सेवेंटी फोर वैल्यू है, दो सौ अंठानवे पे एटी सिक्स वैल्यू है, तीन सौ तीन केल्विन पे एटी एट है। तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाएँ वैसे वैसे के एच बढ़ गया। तो ये ही रिलेशन था आपका किसके बीच में, के एच टी काई के बीच में, ठीक है। तो I hope यहाँ तक में तो आपको तो सारा चीज़ क्लियर है कि Henry Law क्या होता है सर। पहले तो Henry Law किसके लिए है, Henry Law वो लॉ के लिए जब भी हम लोग गैस को लिक्विड में डिसॉल्व करते हैं। सर गैस का लिक्विड में डिसॉल्व करने का दो चार एग्जांपल बता दीजिए। अरे सबसे अच्छा एग्जांपल है, सबसे अच्छा एग्जांपल है, हम लोग पानी के अंदर तैरते हैं तो क्या सांस नहीं लेते हैं? लेते हैं। मछलियाँ जो पानी के अंदर रहती है तो सांस नहीं लेती? लेती है। तो मिक्सचर ऑफ ऑक्सी या solution of oxygen in water, ये एग्जाम्पल हो गया। अरे जो तुम लोग कोक पीते हो, सोडा वाटर पीते हो, तो क्या लिखेंगे, mixture of carbon dioxide in Coke, वो भी तो लिक्विड है ना। तो वो सारा एग्जाम्पल हो गया solubility of gas in liquid. तो प्रेशर को बढ़ाने या घटाने से सोल्युबिलिटी में क्या असर आएगा, वो कौन सा लॉ बतलाता है, वो बताता है आपका हेनरीज लॉ। हेनरीज लॉ का स्टेटमेंट में टेम्परेचर कांस्टेंट रखना है, तो pressure is directly proportional to mole fraction, इसको हटाते हैं तो के एच आता है, उसी को हेनरीज कांस्टेंट कहते हैं। हेनरीज कांस्टेंट का पी बटा के काई बराबर के एच आता था। ऐसा यूनिट क्या होगा इसका, तो कोई ऐसा यूनिट होता है, इसका होता है पास्कल या एटमॉस्फेरिक प्रेशर एटीएम या बार, तो तीनों लिख सकते हैं। क्लियर है? ग्राफ भी क्लियर होगा, ओम्स लॉ वाला ही ग्राफ है, है ना। और के एच का वैल्यू ज़्यादा है तो उसका सोल्युबिलिटी कम होगा। I hope यहाँ तक तो सब कुछ समझ में आ गया।